Hey everyone, welcome back to our YouTube channel तो आज हम बनाने वाले हैं गाजर मतर आलू की सबजी इस रेसिपी को बनाना बहुत ज़्यादा असान होता है तो आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ करना विंटर्स में जैसे की गाजरे तो आती ही हैं तो इस रेसिपी को खासकर विंटर्स में बनाते हैं जैसा के आप लोगों ने देखा कि मैंने गाल्चर को अच्छे से पील कर लिया था उसके बाद मैंने इने ग्रेट कर लिया है अब मैं इसमें एड्ट करूँगी थोड़े से मटर, टमाटर, आलू और थोड़े से चौप किया हुआ मेथी फिर हम इसमें एड्ट करेंगे अपने मसाले तो यहां हमने सबसे पहले ले लिया है नमक उसके बाद हमने लिया रैट चली पॉर्डर, हल्दी और अब हम इसे कुक करनी के ने रख देंगे तो यहां हमने एक पतीली में या बगूने में इसको कुक करनी के ने रख दिया है आप देख सकते हैं इसमें भी काफी सादा पानी है क्योंकि गाजरों ने पानी छोड़ा है और आपको इसे तब तक कुप करना है जब तक ये पूरी तरीके से अबसॉर्फ नहीं मुझाता आप चेक कर लिए कि मटर और आलू अच्छे से गल गए हो उसके बाद हम एक कडाई में लेंगे थोड़ा सा ओईल उसमें हमने एड़ कहा है जीरा दो से तीन खड़ी लाल मिर्श जो मैंने पहले बीच में से तोड़ ली थी उसमें मैंने एड़ कर लिए है थोड़ी सी हिंक अब मैं तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करूँगी उसके बाद मैंने इसमें एड़ किया है थोड़ी सी सूखी मेथी अब जो सबजी हमने बनाई है वो हम इसमें एड़ कर लेंगे और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे दो से तीन मिनट तक इसको कुक करेंगे तो आप अपने अकॉर्डिंग इसको रख सकते हैं आपको जितनी खानी है आप टाइम डू टाइम उसको उतना भगार करके खा सकते हैं हमारा गाजर मतर आलू बनके तयार है और यहां मैंने इसको सर्फ कर लिया है और मैंने इसे गारनिश किया है घरदनिय के साथ आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राय करना ये बगड की रोटी के साथ बहुत सौधिश लगती है तो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज तो लाइक शेट आप